आज के इस वीडियो लेक्चर में हमारा फोकस रहेगा सर ऐसी चॉइस फिलिंग जिससे कि हमारे सिलेक्शन के चांस बढ़ सकते हैं। क्या कुछ अपडेट आ रही है AIIMS CRE 2023 को लेकर बात करेंगे इस वीडियो में। Hello everyone, welcome to my channel Amar Academy. This is Himanshu. आप उस चैनल पे हैं जहां आपको pharma regarding news update, vacancy update, video lecture, study regarding video सब कुछ मिलता है आपको हमारे चैनल और हमारी मोबाइल एप्लीकेशन जिसका नाम है Amar Sayar Academy. जी हाँ, आप सभी जानते हैं AIIMS CRE के एडमिट कार्ड आ चुके हैं भैया। ध्यान रखना इस नोटिफिकेशन को, कल शाम से ही, मतलब आज सुबह से भी डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुके थे। एडमिट कार्ड AIIMS CRE के आ चुके हैं। जो स्टूडेंट नहीं जानते हैं उनको मैं ब्रीफ कर लेता हूं भैया। सभी एम्स का एक ही एग्जाम होगा अब, जिसका नाम है AIIMS CRE, चाहे वो AIIMS jodhpur हो, एम्स भुवनेश्वर हो, सॉरी एम्स भोपाल हो, सारे नोटिफिकेशन हमने कल हमने कंप्लीटली बात कर ली थी कि सर जो नया नोटिफिकेशन आ रहा है यहां पे आप सभी देख पा रहे हैं, यहां तक हम कल के वीडियो में बात कर चुके हैं। कोई भी स्टूडेंट नहीं जानता है तो इस वीडियो के एंड में इधर वो वीडियो मिलेगा, चेक कर लेना भैया। अभी तक काफी सारे स्टूडेंट को पता ही नहीं है। सर हमने क्लिक यहां पे करके एक्सरसाइजिंग चॉइस जो है हमने भरनी थी और ये हमारे लिए मैंडेटरी था। अगर ये चॉइस हम नहीं भरेंगे जब तक जो है हमारा एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं होगा, और एडमिट कार्ड आ चुके हैं, काफी स्टूडेंट डाउनलोड भी कर चुके हैं। और एडमिट कार्ड के रिगार्डिंग भी एक इंपॉर्टेंट अपडेट है इस वीडियो के लास्ट में, सुन के जाना भैया जो जो इस एग्जामिनेशन को देने जा रहे हैं इसके बारे में। सबसे पहले मैं लेके चलूंगा कि सर यहां पे काफी सारे स्टूडेंट ये बोल रहे हैं कि सर चॉइस फिलिंग में सबसे, जैसे कि मेरा जो है कैटेगरी है वो ओबीसी है, मेरे को यहां पे सेलेक्टिव ही चॉइस मिल रही है, किसी की एससी कैटेगरी है, किसी की जनरल कैटेगरी है, सर कितनी चॉइस भरनी है, ये सारे सवालों के जवाब जो है आपको इसमें मिलने वाले हैं। सबसे पहला नोटिफिकेशन तो मैं आपको ये बता देता हूं कि आपको सबसे पहले ध्यान रखना है कि आपने किस कैटेगरी में फॉर्म भरा है, है ना, और इस कैटेगरी के सामने यहां पे वैकेंसी कितनी है। मतलब अगर आपने सपोज टू बी ओबीसी से फॉर्म भरा है और आप चाहते हैं कि सर मैं जो है, है ना, यहां पे आप देख पा रहे हैं इस नोटिफिकेशन को मैं अच्छे से पढ़ लेता हूं, या फिर आप यहां से जस्ट आइडिया देता हूं, उसके बाद में मैं उधर ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है वो चल लूंगा, ठीक है। तो यहां पे देखिए ओबीसी में आप चाहते हैं कि सर मैं AIIMS jodhpur में भरना चाहता हूं फार्मा केमिस्ट की पोस्ट, तो यहां पे आप उठा के देखेंगे तो ओबीसी में यहां पे पोस्ट ही नहीं है भैया, तो आपके सामने चॉइस फिलिंग भी नहीं आनी है। आप मेरी बात को समझ रहे हैं कि आप जिस कैटेगरी से है, कैटेगरी वाइज यहां पे आपको नोटिफिकेशन देखना पड़ेगा। सर नोटिफिकेशन कहां मिलेगा? यहां मिलेगा। यहां पे आप देख पा रहे हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो आपको अब जो है वो थोड़ा सा क्लियर दिख रहा है। कहने का मतलब यह है चॉइस फिलिंग करने से पहले सबसे पहले आपको इसको अच्छे से निहारना है, बढ़िया तरीके से देखना है और देखना है कि हमारा जो टारगेट है वो कौन सा एम्स है, कौन सा एम्स आपका टारगेट है, वहां पे सीधी की सीधी बंदूक रखनी है और इसको फायर कर देना है। <laughs> <laughs> सॉरी सॉरी, कहने का मतलब यह है कि आपको किस एम्स में जाना है, आपका ड्रीम जो है वो किस एम्स में नौकरी करने का है भैया, यही वो सपना है, यही वो बारी है। इस बार इस अवसर को चूकना नहीं है, ध्यान रखिएगा। और हमेशा की तरह मुझे इंतजार है आपके उस कमेंट का कि सर मेरा यहाँ सिलेक्शन हो गया, और फिर से मैं आपको एक अच्छे से इंस्टा पे मेरी आ, मतलब स्टोरी डालूंगा और पीछे गाना बजाऊंगा कि जीतेंगे भैया जीतेंगे, हर बाजी हम जीतेंगे। तो इंतजार है आपके इस कमेंट का। चलिए देखिए, यहां पे सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको ध्यान में रखना है कि सर सीधी लॉजिक बात है। देखिए अब मैं मेरे हिसाब से बता रहा हूं कि आपको प्रेफरेंस में किस ऑर्डर से रखना चाहिए, आप अपने स्वविवेक से काम कर सकते हैं, जनहित में जारी। किस हिसाब से कि सर देखिए समय सीधा है सर 27 मतलब ज्यादा पोस्ट है किधर है, तो सर ज्यादा पोस्ट जो है AIIMS Bhopal pharma grade second में और नेक्स्ट एम्स जोधपुर है ना, AIIMS Jodhpur pharma grade second में, यहां पे सबसे ज्यादा वैकेंसी है। तो ऑब्वियसली यहां पे ही कंपटीशन थोड़ा हाई होगा, बट कोई बात नहीं, ज्यादा वैकेंसी में अवसर भी तो ज्यादा है। और अब आप कैटेगरी वाइज भी देख सकते हैं कि भैया एम्स जोधपुर में कितनी वैकेंसी है, कैटेगरी वाइज यहां पे तेरह है, यहां पे ग्यारह है। इस हिसाब से Choice Filling करेंगे तो आपको फायदा मिलेगा। सबसे पहले तो Choice Filling मेरे हिसाब से तो ऐसे करनी चाहिए, सर कौन सा एम्स मेरे घर के नजदीक है, ठीक है जी, मैं मध्य प्रदेश से हूं तो भोपाल ही है मेरे, तो मैं अगर राजस्थान से हूं तो मेरे को जोधपुर वाला सही लग रहा है, तो उस हिसाब से भर दीजिए। फिर अगर आप चाहते हैं ऐसा कुछ नहीं सर मैं तो हिंदुस्तान में कहीं भी नौकरी कर लूंगा, अब नौकरी तो नौकरी चाहिए बस और कुछ नहीं चाहिए, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सबसे पहले प्रेफरेंस जो है वो जहां पे बड़ी बड़ी वैकेंसी है वहां पे भर लीजिए। उसके बाद में आप देखिए कहां पे है, एम्स रायबरेली में सात वैकेंसी है। उसके बाद में देखिए कहां पे पांच वैकेंसी सर यहाँ पे भटिंडा में है, पांच वैकेंसी आपका यहाँ पे आंध्र प्रदेश, पटना में भी आपकी तीन वैकेंसी रहने वाली है। एम्स देवगढ़ में पांच वैकेंसी जो नोटिफिकेशन कैंसिल हुआ था, एम्स गुवाहाटी में भी जो पांच वैकेंसी इसका भी नोटिफिकेशन है। तो इस हिसाब से आप देख सकते हैं। फिर फार्मा केमिस्ट और ये डिस्पेंसिंग अटेंडेंट करके ये वैकेंसी रहेगी, वो भी कैटेगरी वाइज अलग अलग है, मतलब जोधपुर भोपाल, जोधपुर भोपाल में ही ये वैकेंसी आपकी रहने वाली है। बाकी सभी वैकेंसी फार्मासिस्ट और फार्मासिस्ट ग्रेड सेकंड की रहने वाली है। तो प्रेफरेंस कैसे बढ़नी है सर, जहां पे जितनी ज्यादा पोस्ट है और मुझे किस एम्स में जाने की इच्छा है, तो इस हिसाब से आप यहां पे बढ़ सकते हैं। ठीक है जी, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, मेरे हिसाब से इस हिसाब से Choice Filling करनी। फिर Choice Filling जैसे ही आप कर लेंगे उसके बाद में क्या होगा, उसके बाद में क्या होगा सर, उसके बाद में जो है हमारे पास जो वापस से हम लॉगिन करेंगे। जैसे ही आप Choice Filling करेंगे उसके बाद में वापस से आपको लॉगिन वाले पेज पे जाना है, फिर आपको एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड कर लेना है। अब यहाँ पे एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के बाद ये भी काफी सारे स्टूडेंट का मैसेज आ रहा है कि सर मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा है, एग्जामिनेशन टाइम जो है नब्बे नब्बे मिनट है, यहाँ पे तीन है, यहाँ पे क्या है। तो भैया सीधी सी बात है, ध्यान रखना कि ये एग्जामिनेशन पहली बार हो रहा है। सबसे पहली बात तो ये AIIMS CRE करके काफ़ी कंफ्यूजन भी है, सब कुछ है। तो यहाँ पे मैं जो पॉइंट बता रहा हूँ उसको ध्यान से सुन लेना, अच्छे से सुन लेना, आपके काम के है। सबसे पहली बात तो कि अगर जिस टाइम में एडमिट कार्ड पे रिपोर्टिंग टाइम लिखा हुआ है उससे आधे घंटे पहले पहुंचना, घंटे भर पहले पहुंचना जरूरी है, ध्यान रखना। अंदर पहुंच जाना, उसके बाद में भली शाम हो जावे कोई दिक्कत नहीं है, वो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आपको समय पे पहुंचना है, एग्जामिनेशन कंप्लीट करना है, वो आगे सब इंस्ट्रक्शन आपको बता देंगे, चिंता का विषय नहीं है, पहली बात। दूसरी बात, जो जो डॉक्यूमेंट आईडी साथ में लेके जाने का बोला है, एडमिट कार्ड पे साइन वगैरह सब कुछ ध्यान रखना, लाइन बाय लाइन सब कुछ इंस्ट्रक्शन पढ़ के जाना भाई, सब कुछ नोटिफिकेशन जाना, क्योंकि ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, क्योंकि पहली बार हो रहा है, काफी अदर कंफ्यूजन भी क्रिएट हो रही है स्टूडेंट को। मेरा तो ऐसा सोचना है, चॉइस फिलिंग कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, चॉइस फिलिंग कर ली, उसके बाद में बाहर आ जाओ, एडमिट कार्ड डाउनलोड करो, रिपोर्टिंग टाइम पे अपने जो भी डॉक्यूमेंट है वो साके जाके सारे के सारे पहुंच जाओ, कोई दिक्कत नहीं। हम सभी जानते हैं सर इसका एग्जामिनेशन पैटर्न 40 और 40, यानी कि जीके मतलब जनरल कॉलेज क्वेश्चन आपके 40 और फार्मा डोमेन स्पेसिफिक की 40 आने वाले, टोटल मिला के 45 और 45 आपका 90 मिनट का समय रहने वाला है। जी हाँ, इसी को देखते हुए हमने हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पे फार्मासिस्ट एग्जाम को जो भी एग्जामिनेशन है, इवन those AIIMS के न्यू पैटर्न के हिसाब से भी मॉक टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएगी। जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में। और हाँ, रिसेंटली एम्स के काफी सारे एग्जाम हुए, एम्स रायपुर का हुआ, पटना का हुआ, भुवनेश्वर का हुआ, सभी एग्जाम के पेपर चाहिए सर, कहाँ मिलेंगे? हमारी एप्लीकेशन में फ्री मटेरियल में वीडियो पेपर सब कुछ मिल जाएंगे भैया। और इंटरेस्टेड हो तो टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है जी। ये सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे इंक्लूड है। अभी सारी होपफुली सब कुछ जो है वो क्लियर हो गया होगा। अभी भी इसके बाद भी कोई अगर डाउट है तो भैया आप कमेंट करें, आने वाले वीडियोस में मैं अब आपको ये भी सारी चीज़ें जो है अवेलेबल करा दूंगा, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि शाम को हमारी एक आधी मुलाकात तो होती ही होती है। इसको लेकर फार्मेसी जगत में जो भी कुछ चल रहा है, अपडेट को लेकर क्या कुछ चलने वाला है, आने वाला क्या समय में क्या वैकेंसी है, सब कुछ के बारे में हम बात करते हैं, पिछले कई सालों से बात कर रहे हैं। और इसी एक्सपर्टीज को लेकर अब फार्मासिस्ट एग्जाम की प्रिपरेशन को लेकर अभी मॉक टेस्ट सीरीज आई है, आने वाले समय में स्टडी मटेरियल और कोर्स रिगार्डिंग भी अपडेट आपको बहुत जल्द मिलने वाली है। सारे लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में है, इंटरेस्टेड हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं। कैसा लगा इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Keep watching, stay tuned.